जय महाकाली, जय माँ कामाख्या। आप लोग कैसे मित्रों? आशा करती हूँ आप लोग बिल्कुल सही स्वस्थ होंगे। तो आज आपके लिए बहुत ही अच्छा वशीकरण लेके आई हूँ। जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, भोजपत्र के ऊपर यंत्र बनाकर और नाखून से वशीकरण। यदि आप किसी को सच्चे दिल से मन से प्यार करते हैं, आपका प्यार आपसे रूठ के कहीं चला गया है और आपसे बिल्कुल भी बातचीत नहीं कर रहा और आप उसके बिना रह नहीं पा रहे, चाहे वो पति-पत्नी हो, चाहे वो प्रेमी प्रेमिका हो, तब आप ऐसे में क्या करें? ऐसे में आप इस वशीकरण को करके अपने सच्चे प्यार को पा सकते हैं। अगर आपके प्यार ने आपका ब्लैक लिस्ट नंबर कर दिया है, आपका मान सम्मान नहीं कर रहा, आपसे शादी नहीं कर रहा, आपकी बात को समझ नहीं रहा, आपकी इज्जत नहीं कर रहा, या आप दोनों के बीच में कोई तीसरा आ गया और आप की बात को वो समझ नहीं पा रहा और आपसे बिल्कुल दूर हो गया, आपका रिश्ता बिल्कुल ख़राब हो गया, आप दोनों के में मन मुटाव इतना आ गया है कि आप एक दूसरे को देखना नहीं चाहते, रिश्ते को बिल्कुल ही अहमियत नहीं दे रहे हैं और आपसे दूर कहीं चला गया और आपसे बिल्कुल भी बात नहीं कर रहा, तब आप ऐसे में इस वशीकरण को करके अपने प्यार को पा सकते हैं। तो आपने करना क्या है कि एक भोजपत्र लाना है शुक्रवार के दिन या अमावस्या की रात को या किसी भी शुक्र शुक्ल पक्ष के शुक्रवार के दिन आपने करना है इस वशीकरण को। तब आपने एक भोजपत्र लाना है, भोजपत्र ला के इस यंत्र को बना लेना है, जैसे कि आप यहाँ पे स्क्रीन पर देख रहे हैं। और इसके अंदर लिखा है मंत्र हींग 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 हींग। और उसके बाद जिसको आप प्यार करते हैं या जिस भी रिश्ते को आप सुधारना चाहते हैं, चाहे वो पति-पत्नी का हो, प्रेमी प्रेमिका का हो, माँ बेटे का हो, कोई भी दोस्त हो, या आप जहाँ नौकरी करते हैं अपने बॉस के ऊपर, जिसको भी आप करना चाहते हैं, जिस भी अपने रिश्ते में वशीभूत, आपने उसके नाखून ले लेने हैं। नाखून लाने के बाद आपने उस यंत्र के ऊपर नाखून को रख लेना है। रख के आपने इसके ऊपर तीन बारी सिंदूर को चढ़ा देना है, जैसे यहाँ पर मैं चढ़ा रही हूँ। आपने पीला वाला सिंदूर लेना है जो हनुमान जी को लगाते हैं। आपने इस तरीके से मंत्र का उच्चारण करना है। मंत्र होगा ओम ऐ ह्रीं क्लीं सा अमुक वश करु करु स्वाहा। इस तरीके से आपने 21 बारी मंत्र का उच्चारण करना है और सिंदूर लगा दिया और नाखून रख दिया और यंत्र के बीच में, और उसके बाद इसी आपने भोजपत्र का एकदम पुड़िया इसको बना लेना है, सिंदूर और नाखून को बना के आपने करना क्या है कि अगले दिन जैसे रात्रि के समय आप इस वशीकरण को कर रहे हैं तो आप आपने उसी पुड़िया को वहीं पर रख देना है, या आप जा सकते हैं तो रात्रि के समय ही किसी भी सुनसान जगह पर ले जाके इसे गाड़ दें। अगर रात्रि के समय आप नहीं जा रहे तो इसको अपने बेड के नीचे रख दें। उसके बाद आपने सुबह उठना है, उठ के इसको ले जाके किसी भी पीपल के पेड़ के नीचे या किसी भी वृक्ष के नीचे आपने वहाँ पर गाड़ देना है, सुनसान वाली जगह पर, जो कि आपको गाड़ते हुए कोई भी वहाँ पर ना देखे। और जब आप इसे गाड़ के वहाँ से हटेंगे तो बिल्कुल भी उस गड्ढे की तरफ बिल्कुल ना देखें, पलट के बिल्कुल भी ना देखें।
और उसके बाद आप आ जाइए, हाथ मुंह धोकर बैठिए, देखेंगे कि एक घंटे के अंदर अंदर आपके प्रेमी का एकदम ही आपके पास कॉल आ गई। आपसे वो भी बातचीत करने के लिए बेचैन हो उठेगा। आप जैसा चाहते हैं वैसे ही वो करने लगेगा। अगर आप चाहते हैं कि वो उससे शादी करे तो आपसे वो शादी भी करने के लिए तैयार होगा। और अगर आपके पति आपका कहना नहीं मानते तो आपके पति भी आपका कहना सुनना मानने लगेंगे, आपसे एकदम ही आकर्षित होंगे। आप दोनों का रिश्ता अच्छा सा चलना शुरू हो जाएगा। जो भी गलत फहमियाँ होंगी वो एकदम दूर हो जाएगी। जो भी आपकी लाइफ में कोई तीसरा आया होगा या किसी ने कुछ ऐसा कर दिया होगा, वो सब चीज़ें भी बिल्कुल ठीक होने लगेगी। तो आप इस तरीके से करके अपने सच्चे प्यार को पा सकते हैं। अगर इसको करते हुए कोई दिक्कत परेशानी आए तो स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पे गुरु माँ को संपर्क कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं। और अगर वीडियो अच्छा लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक ज़रूर दें, जहाँ पे कि जय महाकाली ज़रूर लिखें अगर अपने सच्चे प्यार को आप पा सकें इस वीडियो के माध्यम से। और अगर आपके शरीर पे कोई बाधा है या आपके व्यापार को बांध दिया, घर में कोई काली शक्तियों का वास है, आपके ऊपर किसी ने वशीकरण कर दिया है, या आपके घर में काली शक्तियों का वास है, या आपके व्यापार में नौकरी में तरक्की नहीं हो पा रही है, या किसी ने तंत्र क्रिया कर दी है, या आपके ऊपर कोई और भी समस्या है, तो आप तब भी गुरु माँ को संपर्क कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं। आपकी हर एक समस्या का समाधान गुरु माँ जी के पास ज़रूर मिलेगा। आगे फिर मिलती हूँ, तब तक के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। जय महाकाली, जय माँ कामाख्या।